हालो फ्रेंड्स आज हम पनीर का एक यूनिक रेसिपी बनाने वाले हैं जिसका नाम है पनीर बेसरा चलिए कोकिंग स्टार्ट करते हैं बेसरा के लिए पहले हम उसका मसाला बनाएंगे इसके लिए मैंने टू टी स्पून मस्टर सीट्स किया है वान टी स्पून क्यूमिन सीट्स तू ड्राय रेड्चीलिस पान से छे गार्लिक क्लोप्स हापिंच जींजर इन सबको पीस लेंगे तोड़ा सा पानी आड़ करेंगे जब को फाइन पेस्ट पना लेंगे बेसरा का मसाला पेस्ट रेडी है अब हम पनीर को फ्राई करेंगे अब एक प्यान में थुड़ा सा ओइल लेंगे ओइल को गरम होने दीजिए यह कि पनीर आदे जाओ रहें पनीर फ्राई हो चुका है अब हमें इसे निकालना है उसी सेम पैन में हमें ओनियर डलना है मैंने बेक बड़ा ओनियर लिया था अन्यों को फ्राई होने देंगे थोड़ा सा करी लीप डालेंगे अन्यों को और दो मिने फूप होने देंगे नेक्स्ट इसमें आड़ करेंगे टू टमाइटों वान टीस्पून सॉल्ट वान फोर टीस्पून टर्मेरी पाउडर वान टीस्पून रेट चिली पाउडर टमाइटों को अच्छे से कूख होने देंगे क्रमाइटों अच्छे से कूख हो चुका है अब इसमें हमारा मसाला पेख डालेंगे तो थोड़ा से स्क्राइब करेंगे ज्यादा क्राइब नहीं करना है इसमें एक कब पानी डालेंगे पानी को बॉयल होने देजिए अब इसमें पनीर आड करेंगे पनीर को पांच मिनिट कूख होने देंगे पनीर बचाइब करेंगे चलिए चेक करते हैं पनीर बेसर रेडी है या साफ कर लेते हैं इसको साफ करते हैं बनेर बेसर रेडी है इस रेसिपी को राइस के साथ एंजोई कीजिए